देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ स्रिस्टी राय बुलिटिन की शुरुवात करते हैं इस वक्त की बड़ी खबरों के साथ जब की दूसरे लड़के का इलाज चल रहा है बताय जा रहा है कि मृत भाई बहन अपने ननिहाल देवरिया खास में जिनके साथ घटना हुई है वही सूचना पर पहुची पुलिस पूचताच करते हुए चानबीन करने में जुट गई है वही अगली खबर गाजिपूर से है जोहां राज बाल अधिकार संरक्षड आयोग के अध्यक्ष देवेंद्रों शर्मा ने दौरा किया है अपने दौरे के तहट उन्होंने जिला अस्पताल पीकु वर्ड और पूशन पुनर्वास केंद्र का निरिक्षड किया बाल संरक्षड आयोग के अध्यक्ष ने जिला जेल कई आंगन बाड़ी केंद्रों और प्रात्मिक विद्याले कस्तूर्बा विद्याले का भी निरिक्षड किया इस दौरान उन्होंने विवस्ताओं का जायजा लिया अस्पिताल और पीकु वार्ड में मरीजों और तमारदारों की मिलने की चुकितसे सहूलियत के बारे में भी जानकारी ली उन्होंने जुला जेल का मुआइना कर हालाग की जानकारी देले महला बेना हैं महापर मैंने देखा कि उनके साथ बच्चे थे और उनसे भी मिला और महापर हमारी जो योजना चल रही है जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हमारे मुख्यमंत्री जी महला और बच्चों के लिए काफी संब्यधन सील है उनकी संब्यधन सीलता इस बात को सिद्ध करती है जब कोरोना रूपी महामारी थी बच्चे अनाथ हो रहे थे उन अनाथ बच्चों की चिंता करने का काम किया है तो योगिया अधितनाजी ने किया है और उन बच्चों को मुख्यमंत्री बाल सिवा योजना के तहट ऐसे बच्चों को धाई यार रुप्या मुखमंती बाल सामानी योजिना के तैप दिया जा रहा है अगली खबर लखनव से है जो हजुरत गंज शेत्र में दो गाड़ियों में टक्कर होने के बाद डाला चालक के साथ घटना हो गई पुलिस द्वारा तत पारत से कारवाई क कर जालक को सकूशल बरामत करते हुए अभियोग पंजिक्रित कर लिया गया है वही गट्टा में प्रयोक्त गाड़ी सहीत अभियोक्त को हिरासत में ले लिया गया है कल दिनांक 1823 को सोशल मीडिया पर एक वीडियो संग्यान में आया जिसमें कुछ लोगों के बीच में अधिवाद होने के बाद जो कैब ड्राइवर है उसके साथ जो डाला ड्राइवर था उसके साथ जूर जबरस्ती करते हुए उसको ले जाया गया वही अगली खबर पॉड़ी से है जहां जुला मुख्याले पॉड़ी में मासूम बच्ची के कुट्टे के जुंड द्वारा काटने की मामले नी तुल पकर लिया है और वही कलेक्ट्रेट भवन के समीप युवा कॉंग्रेस ने प्रदर्शन कर पालिका अध्यक्ष का खुटों, सांडों, आवाराबसों के संक्या में बढ़ उत्री होती है लेकिन साशन, परसाशन और नगरपाली का जो अध्यक्षिन यहां पर घहरी निद्रा में सोये हुए हैं उन्हें कुछ यहां पर दिखाई नहीं है लगातार यहां पर सांडों द्वारा लोगों को मा आए है यह मैं देखते आई हो और वहां एक वार्ड मेंबरों में से मैंने मैं ही आवास उठादी आई हूं हमेशा और आज कर जो यह आज ही नहीं वालकि मुझे लगबढ़ छे महने से उपर हो गया यह बात सुनते हुए कि रास्तों में कुत्ते काटने पे लगे हुए है मैंने ये शूचना नगरपालिका मैं S.I.E. को बहुत पहले दे दी थी लेकिन S.I.E. का या नगरपालिका परशाशन का कहना यह है कि हम कुत्तों को मार नहीं सकते हमारे लिए उपर से आदेश नहीं है वही अगली खबर उत्तरब्रदेश असे है जहा मुख्य मंतरी योगी आदितनात से विश्वा बैंक की टीम ने मुद्वार को मुलाकाथ की विच्व बैंक के सदस्यों नी कहा कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मूदी के विजन के अनुसार उतर प्रदेश में अवस्थ अपना विकास और अधोग्य करण कूडा निस्तांतरण गरीबी उन्मूलन नियूजुत शहरी करण पार्यवरन संरक्षण आधी सेक्टर में बीते शह सालों में उतर प्रदेश को निया क्लेवर मिला है वही वर्ल्ड बैंक के कारेकारी निर्देशक परमीश्वरन अयर ने प्रदेश में हुए विकासकारियों की तारीफ करते हुए मुख्यमंत्री योगिया दितनात को इसके लिए बधाई भी दी है महराश्ट और देश्व का प्रतिनीधी मंडल उत्तर प्रदेश आया है इस प्रतिनीधी मंडल में 100 ताकतवर देशों का प्रतिनीधित्व करने बाले लोग हैं वर्ल्ड बैंक के कारेकारी निर्देशक परमीश्वरन अयर ने कहा कि देश में बीते 9 साल और उत्तर प्रदेश में बीते 6 सालों में काफी अच्छा काम हो रहा है उन्होंने कहा कि वर्ड बैंक का मिशन हमीशा से ही गरीब उन्मूलन करा है मगर अब पारेवरण सनवर्धन को लेकर भी हमारा विशिश जोर है वह अगली खाबर की तरफ रुख करते हुए बता दे कि पस्चिम बंगाल की मुख्य मंत मंत बैनरुजी ने विवक्षी एकता की अगली बैठक की तारिकों का एलान कर दिया है हाला कि तारिकों को लेकर उन्होंने संभावनाई व्यक्त की हैं इसके अलावा मुख्य मंतरी ने एक बार फिर भाजपा पर निशाना साधा है उन्होंने काया है कि बंगाल में अगर चूटा सा मामला भी होता है तो वो सिर्फ भाजपा के उकसावे और अत्याचार के कारण होता है। भाजपा बाहर से गुंडों को काम पर रखते हैं, वो गेम प्लान करते हैं, वही ममता इतनी पर ही नहीं रुकी। दरसल ममता बैनर जी ने नू हिंसाप पर कहा कि सीम खटर बोल रहे हैं कि राजप्रतेक व्यक्ति को सुरक्षा प्रदान कर सके। ये सच है क्योंकि राजपा सरकार हर व्यक्ति को सुरक्षा नहीं दे सकती। लेकिन सरकार को जाती पंत के नाम पर लोगों को भड़काना नहीं चाहिए। बाजपात देश और राजपा को विभाजत कर रही है। सरकार को राजप में शांती इस्थापित करनी के लिए कोशिश करना चाहिए। वह अगली खबर में बात करेंगे राजीव चंद्रशेखर की जहां कॉंग्रेस के नेतरेतुव वाली UPA सरकारों पर हमला करते हुए केंद्रया एलेक्ट्रोनिक्स और सुचना प्रदोगी की राजीमंत्री राजीव चंद्रशेखर ने कहा कि उस दौर में 2G जैसे घोटा वहीं मुदी सरकार ने पिछले 9 साल में हालत को काफी अच्छा बनाया है वहीं अगली खबर की तरफ रुख करते हैं जहां केंद्रय जाच ब्यूरो CBI ने सुप्रिम कोट को बताया है कि आम आदमी पार्टी के नेता और दिल्ली के पूर्व उपमुख्यमंत्री मनीशिशोदिया राष्ट्रिय राजदानी में शराब व्यपार पर एक आधिकार और गुटबाजी करने के लिए दक्षित भारत के आरूपियों के साथ अपराधिक साजिश में शामिल थें जहां सिसोधिया की जमानत याचिका के विरोध में दायर जवाबी हल्फ नामे में CBI ने तर्क दिया है कि सिसोधिया ने दिल्ली उत्पाद शुलक नीती के बारे जनता की राएगड़ी है दिस बॉलेटिन में फिलहाल के लिए बस अतना ही देश और दुनिया की तमाम बड़ी और एहम खबरों के लिए देखते रहे है न्यूज वर्ल इंडिया धन्यवाद